नमस्कार, मैं ज्योत्सना स्वागत करती हूँ आप सभी का दोस्तों आपके अपने चैनल Bindaas Planting में। दोस्तों आज मैं फिर से हाजिर हूँ आपके लिए बहुत ही खूबसूरत लीफी प्लांट लेके, जो देखने में खूबसूरत ही नहीं होता है दोस्तों, बल्कि ये बहुत अच्छा एयर प्यूरीफायर भी होता है, जो आप इसको इंडोर भी लगा सकते हैं और आउटडोर भी लगा सकते हैं। ये सेमी शेड में बहुत अच्छे से चलता है और आज इसी के बारे में बात करूंगी दोस्तों। इसका नाम है CROTON और ये बहुत ही कलरफुल पत्तों में और बहुत सारे वैरायटी में और बहुत अलग-अलग शेप में इसके प्लांट मिलते हैं आपको। नर्सरी जब जब जाएंगे तो देखेंगे एक से एक मतलब लीफ का जो शेप होता है बहुत ही ज़्यादा अट्रैक्टिव होता है और कलर भी इसका बहुत खूबसूरत लगता है। आप देख रहे हैं जो भी मेरे पास है, आप देखिए इसके कलर कितने ब्यूटीफुल हैं। तो आज मैं इसी के बारे में बात करूंगी दोस्तों कि कैसे इसको propagate करें, एक से ज़्यादा प्लांट लगाएं। ये मेरे जो भी प्लांट आप देख रहे हैं छोटे-छोटे इस मैंने लगा रखे हैं इस तरह के, सब मैंने कटिंग से लगाए हैं और बहुत अच्छे से propagation इसका हो जाता है, किसी बात की दिक्कत नहीं होती है। और साथ ही मैं बताऊंगी कि यदि आपका CROTON काफ़ी लंबा हो गया है तो उसको बुशी कैसे बनाना है। लेकिन उससे पहले मैं आप सभी से रिक्वेस्ट करना चाहूँगी दोस्तों कि यदि हमारा वीडियो आप पहली बार देख रहे हैं तो प्लीज़ हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें और जो बेल वाली बटन है दोस्तों उसको ज़रूर प्रेस करें ताकि आने वाला वीडियो का नोटिफिकेशन आपको सबसे पहले मिल सके। तो दोस्तों सबसे पहले बात करते हैं CROTON की प्राइस की। तो प्राइस इसके साइज पे वेरी करता है दोस्तों, लेकिन मिनिमम आपको 200 से 250, 300, 400, 500 मतलब ऐसे प्राइस लेवल बढ़ते जाता है, मिलता है इसका। और आप देख ही रहे हैं वैरायटी बहुत सारा इसका मिलता है, जो भी आपको पसंद है वो ला सकते हैं। लेकिन मेरा कहने का मतलब ये है दोस्तों कि इतना महंगा आप प्लांट लाते हैं तो क्यों ना हम एक से ज़्यादा प्लांट बनाएं और अपने घरों में सजाएं। और देख रहे हैं इसका कितना खूबसूरत लीफ होता है फ्रेंड्स। तो इसलिए आज मैं इसका कटिंग बताऊंगी कि कैसे इजी वे में कटिंग के थ्रू या सिर्फ पानी में भी आप बहुत इजी तरीके से ग्रो कर सकते हैं और एक से ज़्यादा कई प्लांट बना सकते हैं। और साथ ही इसको आपको बूशी कैसे बनाना है इसके बारे में भी मैं बात करूंगी दोस्तों। लेकिन उससे पहले आप सभी से रिक्वेस्ट है यदि हमारा वीडियो आप पहली बार देख रहे हैं तो प्लीज़ हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें और जो बेल वाली बटन है दोस्तों उसको ज़रूर प्रेस करें ताकि आने वाला वीडियो का नोटिफिकेशन आपको सबसे पहले मिल सके। तो दोस्तों बात करते हैं पहले इसको बूशी कैसे बनाना है। आप देख रहे हैं ये मेरा प्लांट काफ़ी बड़ा है और अभी जितना आप बड़ा देख रहे हैं उससे भी काफ़ी ये बड़ा था। तो इसको सबसे पहले काम जो करना है आपको दोस्तों कि इसको एकदम कंप्लीट कट कर देना है, एकदम से छोटे से इस तरह एकदम कट कर देना है। ये देखिए मैं आपको दिखाऊंगी, ये देखिए ये मैंने यहाँ से कट किया है, आप देख रहे हो यहाँ से ठीक है? और यहाँ से कट करने के बाद ये ये ये, तीन, चार चार ये पूरे गुच्छे में यहाँ से निकल रहे हैं। मतलब यहाँ से एक ही स्टेम में चार स्टेम मेरे को मिल गए। इसी तरह मैंने इसको भी कट कर दिया है, आप ये देख रहे हो, ये देखिए। और इसमें भी मेरे को एक, दो और इधर तीन, चार ब्रांचेज मिले हैं। इधर पाँच छोटा सा, एक इधर छः, ये बहुत सारे बन गए हैं इसके स्टेम। और फिर एक इधर भी मैंने कट लगाया है। इस तरह मैंने सारे स्टेम को कट कर दिए हैं फ्रेंड्स। ये देखिए, ये देख रहे हैं यहाँ पे ये वाला जो है पार्ट, ये पूरा कट कर दिए हैं। और इस तरह एकदम देख रहे हैं बुशी हो रहा है। फिर इधर एक जो लॉन्ग था, इसको भी मैंने इस तरह ये देखिए कट किए हैं। ये देखिए, एक यहाँ है, एक यहाँ है, इस तरह मैंने कट कर दिए हैं। और इससे मेरे को इस तरह खूब सारा इस तरह ब्रांचेज मिले हैं और बहुत ही मेरा प्लांट बुशी हो गया है। ये देखिए, ये देख रहे हैं, यहाँ भी कट मैंने किया है और इस तरह मेरे कितने सारे ब्रांच निकल गए हैं और काफ़ी हेल्दी निकल रहे हैं। ये देखिए, यहाँ भी मैंने कट कर दिया है। तो ये बुशी बनाने का सबसे अच्छा उपाय है दोस्तों। इस तरह आपका कोई भी प्लांट लॉन्ग जा रहा है तो बिना चिंता किए हुए इसको आप कट कर सकते हैं। दूसरा प्लांट मेरा देखिए यहाँ, इसको मैंने कट किया था, ये काफ़ी लंबा हो गया था, ये छोटे से गमले में संभल नहीं रहा था, एकदम ट्री शेप में हो गया था, तो मैंने इसको कट कर दिया। आप देख रहे हैं इसका जो स्टेम है काफ़ी मोटा हो गया है और काफ़ी लंबा हो गया था, तो इसको मैंने कट कर दिया है। अब कट करने के बाद दोस्तों इसका देखिए कितने सारे ब्रांच मेरे को मिल गए हैं। एक ये है, एक ये है, दो, तीन, चार और इधर एक बड़ा वाला है, ये पाँच। फिर इधर भी देखिए फ्रेंड्स, इधर भी है, इसको भी मैंने कट कर दिया था। इस तरह आप कट करके अपने प्लांट को शेप में रख सकते हैं और बुशी भी बना सकते हैं। इधर देखिए इसको भी मैंने कट किया था, ये देखिए, ये देख रहे हो, यहाँ से कट किया मैंने और यहाँ पे देखिए तीन ब्रांचेज इसको मिले हैं। यहाँ पे मैंने कट किया तो यहाँ से देखिए, यहाँ पे आपको दिख रहा है, यहाँ पे ये कट किया तो इसमें भी देखिए एक, दो, तीन और इधर पीछे साइड चार, इधर एक नीचे में देखिए पूरे बहुत सारे ब्रांचेस के आ गए हैं। तो इसको आप रेनी सीजन में या फिर जो फरवरी लास्ट में आप इसको कट कर सकते हैं। दोनों समय बहुत अच्छे से इस ग्रोथ करेगा और रेनी सीजन में खास करके बहुत अच्छा स्टार्टिंग में ही कट कर दीजिएगा फ्रेंड्स, तो बहुत अच्छा इसका ग्रोथ होगा। और कटिंग को फेंकने की ज़रूरत भी नहीं है, ये बड़े ही आराम से लग जाता है। जैसा कि आप मेरे गमले में आप देख सकते हैं, ये देखिए इस तरह जो भी कट मैंने निकाले थे सारे को इस तरह मैंने लगा दिए, ये देखिए, और सब में न्यू लिप्स निकलना शुरू हो गया है, आप देख रहे हैं।
सारे में मैंने गोल गोल पूरे ढेर सारे कटिंग लगा दिए हैं और ये बहुत जल्दी एक बड़ा सा प्लांट डेवलप हो जाएगा इसका। और आप ये देख रहे हैं प्लांट्स, इसको भी मैंने मदर प्लांट से कटिंग के रूप में ही ग्रो किया और देखिए काफ़ी अच्छा ये ग्रो हो गया है। इसका कटिंग मैं फरवरी में ही लगाई थी, फरवरी जब स्टार्ट हो रहा था उसी समय। और इसका ग्रोथ देखिए दोस्तों काफ़ी अच्छा हुआ है, रेनी सीजन में काफ़ी अच्छा एकदम लॉन्ग हो गया है और ब्रांचेज भी इसमें काफ़ी सारे निकल गए हैं। तो इस तरह आप कटिंग से ग्रो कर सकते हैं और इसके लिए ज़्यादा आपको कुछ करने की ज़रूरत नहीं है दोस्तों। इस तरह आप स्टेम देख रहे हो, आप इस तरह का जो ब्रांच है इस तरह आपको ज़्यादा मोटा भी नहीं चाहिए और ज़्यादा मतलब इस तरह देख रहे हैं आप, मेरा यहाँ पे गमले में देखिए इस तरह मैंने एक छोटे से मतलब पतले से ब्रांच को इस तरह कटिंग से लगा दिया है और काफ़ी अच्छा ग्रो कर रहा है। तो आपको इसका वरी करने की ज़रूरत नहीं है कि काफ़ी मोटा रहेगा तभी ये मेरा प्लांट लगेगा, ऐसा कोई बात नहीं है। आप पतले स्टेम भी ले सकते हैं और मुश्किल से बस चार से पाँच इंच हो जाए बहुत है और वो सिंपल आप इसको मिट्टी में लगा दीजिए। आपके पास कोई भी गमला हो जिसमें मॉइस्चर बना रहे, इस तरह आपको लगा देना है, जैसा कि मैंने लगाया है। ये देखिए यहाँ कितने अच्छे से ये ग्रो कर रहा है। इस तरह आप भी लगा सकते हैं। और जो भी मेरे साइड में गमले में स्पेस खाली रहते हैं मैं इस तरह कटिंग लगा देती हूँ। और आप देख, मैं दिखाना चाहूँगी इसका क्या रिजल्ट है फ्रेंड्स, और मैं भी आपके संग संग ही देखूँगी कि कैसा इसका रूट ग्रो हुआ है। तो ये देखिए फ्रेंड्स, काफ़ी अच्छा इसका रूट ग्रो हो गया है। आपको दिख रहा है कि नहीं? ये देखिए, देख रहे हैं पतले पतले जो ये आए हैं रूट्स, और इधर से भी है, ये देखिए, ये देख रहे हैं काफ़ी अच्छा इसका रूट निकल गया है। और अभी इसको मैंने हाल में ही किया है, बारिश स्टार्ट हुई थी उस समय मैंने इसको कटिंग लगा दिया था। ये देखिए दोस्तों, इधर मेरा एक दूसरा CROTON PLANT है और इसको मैंने स्टेम से ग्रो किया है और इसका ग्रोथ देख के आपको लग रहा होगा कि ये प्लांट कितना हेल्दी रूट ग्रो कर रहा होगा। और ये सिंपल कुछ भी मैंने नहीं किया, ये देखिए ये बॉटल है और इस तरह मैंने बॉटल में इसको ग्रो किया है। बस पानी मैं वीक में एक बार चेंज करती हूँ। और इसका रूट देखिए फ्रेंड्स कितना खूबसूरत निकला है। मैं इसको निकाल के दिखा रही हूँ आपको। ये देखिए फ्रेंड्स, इसका रूट कितना खूबसूरती से ग्रो कर रहा है और प्लांट भी देखिए कितना खूबसूरत हेल्दी है। कहीं से भी कुछ आपको नहीं लग रहा है कि कोई स्टेम सड़ा हुआ है, चाहे किसी भी तरह का कोई कमज़ोर है। आराम से इसके ब्रांचेज भी देखिए कितने अच्छे से ग्रो हो रहे हैं और ये रूट भी बहुत अच्छे से ग्रो हो गया है। तो मेरा कहने का मतलब है दोस्तों कि आप इस तरह पानी में भी अच्छे से ग्रो कर सकते हैं। और इसी का कटिंग और भी मैं लगाई हूँ बाद में, इसमें भी आप देख रहे हो कि छोटा सा ये देखिए फ्रेंड्स, ये छोटा सा इस तरह देख रहे हैं, वाइट वाइट यहाँ पे ये निकलना शुरू हो गया है, ये देखिए। और थोड़ा सा ये लॉन्ग टाइम लेता है, इसमें भी देखिए एक वाइट दिख रहा है मेरे को हल्का सा, तो थोड़ा सा टाइम लगता है इसमें, जो पानी में propagation करते हैं आप तो इसमें टाइम लग जाता है, कम से कम महीना दो महीना भी लग सकता है। और अब लेकिन होता है बहुत आराम से, किसी प्रकार का कोई झंझट, कोई रूटिंग हार्मोन्स लगाने की ज़रूरत नहीं है और आराम से ग्रो कर जाता है। तो ये देखिए दोस्तों, आज मैंने आपको बताया दो तरह से आप CROTON PLANT को बड़ी ही इजी तरीके से propagate कर सकते हैं। और इसमें मैंने किसी भी तरह का कोई भी रूटिंग हार्मोन्स नहीं लगाया है दोस्तों। तो यदि आपके पास कोई रूटिंग हार्मोन्स नहीं है तो चिंता करने की बात नहीं है। आपका कोई भी CROTON हो, किसी भी वैरायटी का हो, बड़े ही आराम से आप इसको लगा सकते हैं। और इसका रूट देखिए फ्रेंड्स, मैंने दिखाया ही आपको पहले कि कितने अच्छे से डेवलप हो गया है। एक ये नॉर्मल मिट्टी में है, कोई भी सॉइल में आप लगा सकते हैं, और दूसरा इसको मैंने पानी में ग्रो किया है। लेकिन अब बात है इसको लगाने की सही जानकारी होना। यदि आप इस जो मिट्टी में आप लगाए हो उसको तो आप जहाँ लगाए हो वहाँ लगा सकते हो। थोड़ा सा जब ये छः सात इंच का हो जाएगा बड़ा तो आप इसको एक दूसरे गमले में ट्रांसफ़र कर सकते हैं। लेकिन मैं बात करूँगी फ्रेंड्स, ये जो पानी में मैंने ग्रो किया है उसको, उसको थोड़ा सा डिफरेंट तरीके से आपको लगाना होगा, तभी आपका ये प्लांट चल पाएगा आगे चल के। तो इसके लिए आपको सबसे पहले ज़रूरत है दोस्तों, बहुत सारे हमारे फ्रेंड्स ये बता देते हैं कि आप इसको, आपका रूट ग्रो हो गया और फिर आप डायरेक्ट आप गमले में इस तरह लगा दीजिए। बट आपको ऐसा नहीं करना है फ्रेंड्स। ऐसा करने का मतलब है कि आपका प्लांट्स बहुत ही जल्दी मर भी सकता है। तो आपको करना कुछ नहीं है फ्रेंड्स, इस तरह एक छोटे से बॉटल ले लेना, कोई भी आपके पास जो भी अवेलेबल हो, कोई भी डब्बा हो, कोई भी वेस्टेज कोई बॉटल हो, और उसमें आपको हल्का सा इस तरह आपको मिट्टी डाल देना है। ये देखिए, आप मिट्टी, मिट्टी आप कोई भी मिट्टी आप डाल सकते हैं, नॉर्मल गार्डन सॉइल आप डाल दीजिए, या फिर कोई भी गमले में जो आप प्लांट ग्रो कर रहे हैं CROTON, उसमें से भी आप निकाल के इस तरह डाल सकते हैं, जैसा कि मैंने डाला। और इस तरह आपको हिला के पानी समेत इस तरह, ये देखिए इस तरह मैंने मिट्टी डाल दिया है। और इसको डालने के बाद आपको कुछ नहीं करना है, आप इस प्लांट को सिंपली इसमें इंसर्ट कर दीजिए, रख दीजिए। और रखने के बाद आपको कुछ दिन और वेट करना है फ्रेंड्स, ताकि ये जो मिट्टी और पानी है, डायरेक्ट पानी से निकाल के यदि आप मिट्टी में लगाते हैं तो ये, ये मतलब सर्वाइव नहीं कर पाता है, अपने आप को एडजस्ट नहीं कर पाता है। तो इसलिए आपको उस तरह ही प्रोवाइड करना है और धीरे-धीरे इसको मिट्टी में एडजस्ट हो जाए इस लायक आपको बनाना है।
इस तरह मिट्टी और पानी में मिक्स करके लगाने के बाद इसको आप दो वीक तक ऐसे ही छोड़ दीजिए। उसके बाद आप सिंपल गार्डन सॉइल में या फिर नॉर्मल जैसा मैं लगाती हूँ CROTON PLANT को, उस तरह आप सॉइल बना के लगा सकते हैं। तो जैसा मैं मिट्टी में लगाती हूँ दोस्तों, आप देख रहे हैं कितना मतलब हेल्दी ग्रोथ हो रहा है। तो इसके लिए जो मैंने मिट्टी लिया है वो है आपका fifty percent normal garden soil और थर्टी परसेंट आप ले लीजिए कोई भी कंपोस्ट और ट्वेंटी परसेंट सैंड आपको लेना है फ्रेंड्स। और इस तरह मिला के आप लगाइएगा तो CROTON का ग्रोथ बहुत ही अच्छा होगा। चाहे न्यू CROTON आप लगा रहे हो या पुरा, पुराने को गमला चेंज कर रहे हो, इस तरह आप बना के लगाएंगे तो बहुत ही अच्छे से ये ग्रो करेगा। तो इस तरह आप मिट्टी बना के लगाइए, बहुत अच्छा ये ग्रो करता है। और इससे पहले मैंने CROTON care के बारे में बताया है, आप देख सकते हैं, डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मैं लिंक डाल दूंगी, उस वीडियो को आप देख सकते हैं, कंप्लीट जानकारी मिलेगी। तो आज मैं propagation के बारे में बात किया हमने। तो इस तरह आप इजी मेथड से आप अपने घरों में CROTON को लगाइए और पूरा भर भर के गार्डन को सजाइए। तो आज के लिए इतनी ही जानकारी थी दोस्तों, फिर मिलते हैं अगले वीडियो में कुछ नए प्लांट के साथ, कुछ नई जानकारी के साथ। तब तक के लिए हमारा यूं ही वीडियो देखते रहिए और पसंद आए तो लाइक ज़रूर कीजिए दोस्तों, और सब्सक्राइब तो आपने हमारे चैनल को कर ही लिया है। तो फिर मिलते हैं, नमस्कार।